नमस्कार, मैं हूं उपेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं live bihar news. जिला नालंदा के अरवाँ पंचायत हैं, जहां के मुखिया प्रत्याशी राजेश सिंह हमारे साथ हैं। इन पर इनसे तमाम पंचायत के विकास पर चर्चा होगी। हालांकि पूर्व में जो विकास हुआ है उस पर भी हम कुछ विषयों पर हम बात करेंगे। आज इनसे हम तमाम बिंदुओं पर चर्चा करके आपको बताएंगे कि इस पंचायत की स्थिति क्या है और आने वाले समय में क्या होगा। हालांकि इस कोरोना का काल है, इसलिए विकास कार्य ठप है, बिहार में लॉकडाउन है, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगी पंचायत के विकास पर सरकार का जोर होगा और कार्यकाल जो पंचायत का जो विकास का वो शुरू हो जाएगी। तो हम मुखिया जी से बात करेंगे। सबसे पहले मुखिया जी, live bihar news में आपका स्वागत है।
सब मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ live Bihar Bihar Jharkhand news को।
मेरा आपसे सवाल है कि पंचायत के प्रतिनिधि ने आप हैं, नए रूप में मिले हैं पंचायत के, जनता ने भरोसा आप पर जताया है, इस पंचायत के जनता को जीत के उपलब्धि में दो शब्द क्या कहना चाहेंगे?
जी। सबसे पहले तो जनता को मैं बधाई देना चाहता हूँ कि हम हम पर जितना विश्वास जताया लोगों ने और विश्वास जता के मुझे जीत तक पहुँचाया, मैं इसके लिए पूरे पंचायत वासी को धन्यवाद देना चाहता हूँ।
पंचायत में अभी क्या आप जनता से मिलते होंगे, यहाँ के पंचायत के लोगों से, चाहे चुनाव के समय अगर बात करें या जीत के बाद भी जनता से आप मिले होंगे, क्या ये पंचायत में सबसे बड़ी समस्या क्या आ रही है जो विकास में जो बहुत बड़ी बाधा हो पंचायत के लोगों के लिए?
सबसे बड़ी बाधा पंचायत में तो जल जमाव का समस्या है। जो नल जल का पानी, नल जल का कार्य तो करा लिया गया, लेकिन उसके बाद जो है उसका पानी का निकास का कोई साधन हमारे पंचायत में नहीं दिया गया और वो बहुत बड़ी समस्या हमारे पंचायत के लिए बन चुका है, एक अभिशाप के रूप में उभर रहा है जल जमाव। आप भी हमारे घर पर अभी गए, देखे, सारी स्थिति आप रूबरू हुए हैं, और भी जगह आपने जा कर के देखा होगा। हमारे पंचायत का भ्रमण करने के बाद आप हमारे पास आए तो और भी जगह देखा होगा कि क्या विकास तो एकदम नगण्य है, ना के बराबर है। सिर्फ लूटपाट हुई है, लोग दुकान खोल करके यहाँ बीस साल से पंचायत को लूटा है। और हमारा सबसे पहला लक्ष्य है विकास, जितना अधिक से अधिक विकास हमसे संभव हो सके हम करेंगे। राज्य सरकार, केंद्र सरकार के द्वारा जो भी प्रायोजित योजनाएं होगी उसको रूबरू हम धरातल पर उतारने का प्रयास करेंगे।
अच्छा, आपके पंचायत में स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर क्या सोचते हैं और क्या देखते हैं, कहाँ तक सक्सेस है स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर, अस्पताल है भी या नहीं, उस पर क्या कहना चाहेंगे?
स्वास्थ्य व्यवस्था के रूप में हमारे यहाँ दो स्वास्थ्य केंद्र हैं, एक अरामा और एक चफरा। लेकिन नगण्य व्यवस्था है।
एनएम बैठती हैं?
सप्ताह में देखते हैं कभी कदाल एक आध दिन, एक आध दिन, ऐसे तो पहले हम नहीं देख पाए हैं। अब हम कार्यभार संभाले हैं, हम सारी इन चीज़ों को दुरुस्त करने का पूरा प्रयास करेंगे।
अच्छा, अगर शिक्षा व्यवस्था आपके पंचायत में क्या है, शिक्षा व्यवस्था की क्या स्थिति है?
शिक्षा की व्यवस्था का स्थिति है कि शिक्षक लोग बारह बजे आते हैं और तीन बजे घर चले जाते हैं।
ऐसा क्यों करते हैं?
अब इसको तो हम अपने हिसाब से देख रहे हैं। अब इसके पहले जो प्रतिनिधि थे उनसे क्या उनका तालमेल कैसे चल रहा था, ये सब तो हमें जानकारी है नहीं, लेकिन अब हम इसको पूर्ण रूपेण सुधार करने की कोशिश करेंगे। हमारा मूल स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़क, हमारा मूल लक्ष्य यही है। ये तीनों चीज़ को हम सुदृढ़ करेंगे।
अच्छा, पंचायत में जो है सात निश्चय योजना, अगर पूर्व मुखिया की बात करें या पूर्व विकास की हम बात करें तो सात निश्चय योजना हो या जल जीवन हरियाली हो, इन तमाम जो सरकार की योजना थी आपके पंचायत में काम हुए भी हैं या नहीं?
नहीं, नल जल का जहाँ तक सवाल है तो नल जल का जो जो वार्ड चयनित था उसमें हुआ है, लेकिन उसमें लूटपाट हुआ। लूटपाट का मतलब क्या हुआ कि पाइप वगैरह जहाँ का तहाँ से जो है सब फट रहा है, जैसे तैसे लोग डाल करके अपने हिसाब से काम किए हैं। पूरा जो है जो एस्टिमेटेड होना चाहिए, जो कार्य योजना होना चाहिए, उस कार्य योजना के हिसाब से कार्य नहीं हुआ है।
उस हिसाब से मतलब संतुष्ट नहीं है?
हाँ, हम संतुष्ट नहीं हैं।
अच्छा, नली गली की अगर बात करें आपके पंचायत में तो नली गली की क्या स्थिति है? पीसीसी हुआ है?
वो तो देख वो तो देखने का चीज़ है, आप खुद देख सकते हैं। आपकी नज़रों में है नली गली की स्थिति, आपकी नज़रों में है।
अच्छा, इंदिरा आवास को लेकर कई पंचायत में बहुत सस्पेंस बना हुआ है, कई लोग कहते हैं, कंप्लेन करते हैं। हम आपकी पंचायत के नहीं, हम पूरे बिहार की कई पंचायत की बात कर रहे हैं, जहां लोग कहते हैं कि जिसको मिलना चाहिए उसको इंदिरा आवास नहीं मिला है, या राशन कार्ड में भी उस तरह से। तो इस अपने पंचायत को इस दृष्टि से क्या देखते हैं?
बात तो लोग, कई लोग क्या कहते हैं, बात भी हकीकत है कि जिसको मूल रूप से इंदिरा आवास का लाभ मिलना चाहिए उस व्यक्ति तक इंदिरा आवास का लाभ नहीं पहुंच पाया है।
आपके पंचायत में शिकायत है?
और हमने कैंप लगा करके, आम सभा लगा करके, हम सारे को प्रचारित करके और सारे को हम छांट चुके हैं, जो वैसे लोग को हम लाभ दे रहे हैं जिनको कि निहायत आवश्यकता है उस लाभ की। हम उस लोग को एक नंबर ग्रेड दे करके और उन लोग को हम काम करवा करने का प्रयास कर रहे हैं।
कोरोना काल चल रहा है, कोरोना के तीसरे लहर की भी शुरुआत हो चुकी है, लॉकडाउन भी है बिहार में, ऐसे इस स्थिति में अपने पंचायत के लोगों को क्या सलाह देना चाहेंगे?
हम अपने पंचायत के लोगों को सबसे पहले तो सलाह देना चाहेंगे कि सोशल डिस्टेंसिंग रखें, कोरोना का जो गाइडलाइन है उसको पूर्ण रूपेण पूर्ण रूपेण पालन करें।
पालन करें।
अब ये तो महामारी है, वैश्विक महामारी है इसमें।
और मेरा आपसे अंतिम सवाल होगा कि हमारे चैनल के माध्यम से इस पंचायत के विकास के लिए माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी से क्या मांग करना चाहेंगे?
हम इस पंचायत के विकास के लिए माननीय मुख्यमंत्री से मांग करना चाहेंगे कि यहाँ रोज़गार की व्यवस्था हो और शिक्षा का व्यवस्था सुदृढ़ हो, स्वास्थ्य का व्यवस्था सुदृढ़ किया जाए और एक विशेष पंचायत के रूप में देखा जाए।
दुरुस्त किया जाए,
कहा कि पंचायत का विकास जो है मेरे यहाँ नगण्य है। विशेष पंचायत के रूप में अगर माननीय मुख्यमंत्री जी देखते हैं तो निश्चित रूप से हमारे यहाँ विकास होगी और इसकी झलक दिखेगी। विगत छः महीने के अंदर अगर विशेष रूप से हमारे पंचायत को देखा गया, छः महीने के अंदर हम पंचायत की तस्वीर को बदल देंगे। हमारा एक ही लक्ष्य है कि हमारा पंचायत जो हो बिहार स्तर पर अव्वल पंचायत हो, एक सुंदर पंचायत हो, जो कि मेरे यहाँ आकर के लोग, दूसरे पंचायत के लोग मेरे यहाँ आकर के कुछ देखें।
आदर्श पंचायत।
हाँ, आदर्श पंचायत का मेरा लक्ष्य है। अब देखिए हम इसमें कहाँ तक और लोगों का सहयोग रहा, माननीय मुख्यमंत्री जी का सहयोग रहा, माननीय मंत्री जी का सहयोग रहा, मैं निश्चित रूप से दिन रात एक करके हम इस पंचायत को सुंदर सुंदर बनाने का काम करेंगे।
डेवलप करेंगे। ठीक है, हमारी बात हो रही थी राजेश सिंह से। राजेश सिंह नए मुखिया प्रत्याशी हैं इस पंचायत के। इन्होंने साफ शब्दों में कहा कि जिस तरह से अगर हम पूर्व की बात करें, मुखिया जो प्रत्याशी रहे हैं, या पूर्व विकास की बात करें तो विकास नगण्य है, विकास हुआ ही नहीं, ये मुखिया जी का कहना है। क्योंकि सात निश्चय योजना हो, जल जीवन हरियाली हो, वृक्षारोपण, तमाम योजना है जो सरकार के उस पर उन उनके काम से खुश नहीं है। क्योंकि जिस तरह से जल निकासी हो रहा है, गांव में कहीं पीसीसी नहीं दिख रहा है, नल जल कहीं अधूरा है, तो इन काम से खुश नहीं है। लेकिन अभी कोरोना महामारी चल रहा है, इस दौरान विकास का कार्यकाल बंद ठप है पूरी तरह से। जैसे ही कोरोना खत्म होगा पंचायत के विकास का काम शुरू हो जाएगा और मुखिया जी इस पंचायत को विकसित करके दिखाएंगे और धरातल पर काम दिखेगा भी और बोलेगा भी। तो ऐसे तमाम खबरें देखने के लिए आप देखते रहें live bihar news.